तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि मारुति सुजुकी ने अपनी न्यू एज baleno को लॉन्च कर दिया है, जो कि अपने सेगमेंट में अन्य गाड़ियों को काफ़ी तेज़ी से टक्कर दे रही है, क्योंकि इसमें मिलने वाला पैकेज एक बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। तो इसी को देखते हुए आज हम कंपेयर करेंगे इसको टाटा altroz से, जिससे कि आप लोगों को पता चल जाएगा कि हमें कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। तो इसके लिए हमारा पूरा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं सेफ्टी रेटिंग की। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, टाटा altroz को ग्लोबल एनकैप की तरफ से फाइव स्टार रेटिंग मिली है और जो कि baleno में नहीं मिलती है। तो ये तो हुई सेफ्टी रेटिंग। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके डायमेंशन की। तो लेंथ दोनों ही गाड़ियों में आपको समान मिलती है। विड्थ जो है वो टेन एम एम कम मिलती है आपको baleno में, हाइट जो है वो भी ट्वेंटी थ्री एम एम कम मिलती है baleno में, लेकिन इसका व्हील बेस जो है वो नाइनटीन एम एम ज़्यादा है altroz से। तो ये रही इन दोनों गाड़ियों की डायमेंशन जो कि आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। डायमेंशन में कोई ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इन दोनों गाड़ियों के इंजन और माइलेज के बारे में। तो baleno में देखा जाए तो 1.2 लीटर इंजन जो कि चार सिलेंडर के साथ बन के आता है, वो 113 एन एम टॉर्क पे अट्ठासी पॉइंट पाँच B H P power generate करता है। यहीं पे altroz में जब देखा जाए तो वो 1.2 लीटर इंजन जो कि थ्री सिलेंडर के साथ आता है, ये 113 एन एम टॉर्क पे चौरासी पॉइंट बयासी बी एच पी निकालता है। तो अब बात कर लेते हैं माइलेज की। तो baleno में आपको 22 के एम पी एल का माइलेज देख मिलता है और यहीं altroz में देखा जाए तो 19 क्यू एम पी एल का माइलेज मिलता है। तो माइलेज में baleno आगे निकल जाती है। तो ये तो बात हुई इन दोनों के इंजन और माइलेज के बारे में। अब बात कर लेते हैं इन दोनों गाड़ियों के बूट स्पेस के बारे में। तो baleno में आपको 318 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जबकि altroz में आपको 345 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जो कि baleno से कहीं ज़्यादा बड़ा है। अब बात कर लेते हैं इन दोनों गाड़ियों के फ्यूल टैंक के बारे में। तो दोनों में, दोनों ही गाड़ियों में आपको सैंतीस लीटर का एक बड़ा सा फ्यूल टैंक मिलता है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि baleno में फ़ीचर की कोई कमी नहीं है, तो कुछ ऐसे फीचर की बात कर लेते हैं जो कि आपको baleno में मिलते हैं altroz में नहीं। तो जैसे आपको एलईडी हेडलैम्प प्रोवाइड किए जाते हैं, जबकि altroz में आपको सिर्फ प्रोजेक्टर हेडलैम्प ही मिल पाते हैं। इसके अलावा headup display, second row में 12 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग पोर्ट, जबकि altroz में आपको सिंपल पोर्ट ही मिल पाता है। baleno में टच डिस्प्ले 9 इंच की मिलती है, जबकि altroz में आपको सिर्फ 7 इंच की ही मिल पाती है। इसके अलावा baleno में 360 degree camera, tilt and telescopic steering, altroz में सिर्फ स्टीयरिंग ही मिल पाती है। तो ये सभी वो फीचर हैं जो आपकी baleno में मिलते हैं लेकिन altroz में नहीं। तो अब बात करते हैं उन फीचर की जो altroz में मिलते हैं baleno में नहीं। जैसे कि altroz में 7 इंच का digital instrument cluster, leather seat जो baleno में नहीं आती, कोड ग्लव बॉक्स, altroz में फ्रंट सीट में umbrella holder, rain sensing wiper, altroz में ड्राइविंग मोड जिससे आप अच्छी परफॉर्मेंस निकलवा सकते हैं, 90 degree door opening, tyre pressure variable key and rear armrest और आठ स्पीकर जो कि baleno में आपको सिर्फ छः ही मिलते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इन दोनों गाड़ियों के वारंटी के बारे में। तो altroz में आपको दो साल की वारंटी यानी पचहत्तर हज़ार किलोमीटर तक, जबकि baleno आपके दो साल यानी चालीस हज़ार किलोमीटर तक की ही वारंटी मिल पाती है। तो वारंटी में आपको altroz आगे निकलने को मिल जाती है क्योंकि उसमें चालीस हज़ार है और altroz में पचहत्तर हज़ार किलोमीटर तक की वारंटी मिलती है। तो अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन की आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। तो अगर आपको अच्छा माइलेज तथा अच्छे फीचर चाहिए तो baleno के साथ जा सकते हैं, और अगर आपको अच्छी सेफ्टी और बिल्ड क्वालिटी अच्छी चाहिए तो आप altroz के साथ जा सकते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि मैं ऐसे ही कार से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। अगर आपको कोई इसमें वीडियो में कोई अगर दिक्कत लगे तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।